परम पूजनीय गुरुदेव बाबा श्री नीब करौरी जी महाराज के चरणों में सादर वंदन करते हुए आप सभी प्रेमी मित्रों को जय श्री राम। एक बहुत ही अच्छा आध्यात्मिक प्रश्न मिला है कि shap vimochan mantra क्या है और shap vimochan क्यों करना पड़ता है। नवरात्रि का समय चल रहा है और दुर्गा सप्तशती का अगर आप पाठ कर रहे हैं या सुन रहे हैं तो shap vimochan आपको सुनना और पाठ करना बहुत जरूरी है। तो इस प्रश्न का जवाब दे देते हैं, shap vimochan क्यों जरूरी है। जब भविष्य पुराण की रचना हमारे ऋषियों ने करी तब उन्होंने कलयुग के समय में जो घोर कलिकाल जब आने वाला है, तब जिस तरह से हमारे देश में विदेशियों का आक्रमण होगा और जिस तरह से हिंदुत्व के ऊपर कुठाराघात होगा, इसका पता हमारे ऋषि मुनियों को भविष्य का लग गया था जब उन्होंने भविष्य पुराण की रचना करनी शुरू की। अब जब उनको इसका पता लग गया तब उनके मन में एक चिंता सवार हुई कि जो भी हमारे ये ईश्वरीय प्रदत्त ये जो मंत्र हैं, ये जो हमारे ग्रंथ हैं, जिसका सहज लाभ लिया जा सकता है, ये अगर गलत शक्तियों के हाथ में, आसुरी शक्तियों के हाथ में लग गई तो इसका बहुत बड़ा दुरुपयोग हो सकता है। तो ऋषियों ने क्या किया कि हमारे जितने भी सबसे जल्दी, मैं कहना चाहूंगा कि सबसे जल्दी जो हमें फल दे देता है, जो सिद्धियां हमें मिल जाती हैं और जिस स्त्रोत का, जिन मंत्रों का तुरंत प्रभाव मिल जाता है, बहुत जल्दी वो फलीभूत होने लगता है, तो उन मंत्रों को उन्होंने शापित कर दिया। मैं समझता हूं शायद आप समझ पाए होंगे कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। हमारे ऋषि मुनियों ने उन स्त्रोतों को, जो स्त्रोत बहुत ही ज्यादा फलदायी थे और बहुत ही जल्दी शीघ्र से शीघ्र फल देने वाले थे और जिनके बहुत ही बड़े-बड़े सकारात्मक परिणाम थे, वो दुष्ट और आसुरी शक्तियों के हाथ में ना लगे, उनका दुरुपयोग ना हो, इसलिए उन्होंने उनको शापित कर दिया और ये विधान बना दिया कि उन मंत्रों का, स्त्रोतों का जाप जो कोई भी करेगा पहले उनको शाप विमुक्त करेगा। अब हर मंत्र के जिसको शापित किया गया है उसके shap vimochan का अलग तरीका है, उसके अलग स्त्रोत फिर दिए गए हैं। तो दुर्गा सप्तशती भी उनमें से एक बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है, क्योंकि माँ को प्रसन्न करने के बहुत सारे वहाँ पे स्त्रोत हैं और पूरा दुर्गा सप्तशती अपने आप में अन्यतम और अप्रतिम ग्रंथ है। और वहाँ पे आपको देवी कवच, अर्गला स्त्रोत, कुंजिका स्त्रोत, बहुत कुछ है जिससे कीला का स्त्रोत, जिससे आप जो है अपने जीवन में माँ की कृपा प्राप्त कर सकते हैं और शांति बहुत जल्दी प्राप्त कर सकते हैं। तो दुर्गा सप्तशती को भी शापित कर दिया गया।
अब दुर्गा सप्तशती का पाठ करने के लिए आपको दुर्गा सप्तशती के पाठ से पहले shap vimochan करने की जरूरत है। अब माँ की कृपा आपको सहज रूप में मिल जाती है। दुर्गा सप्तशती में कई ऐसे स्त्रोत हैं, कई ऐसे मंत्र हैं, लेकिन बहुत सारे लोग फिर कहते हैं मैं देवी कवच का पाठ कर रहा हूं, मुझे लाभ नहीं मिला, अर्गला स्त्रोत का पाठ कर रहा हूं, लाभ नहीं मिला, कुंजिका स्त्रोत सुनता हूं, पाठ करता हूं, लाभ नहीं मिला। तो ऐसे बहुत सारे जो मंत्र हैं, अब आपको इसकी जानकारी है या नहीं है, लेकिन आप पाठ कर रहे हैं किसी के कहने से, हो सकता है जिसने आपको बताया उसे भी जानकारी नहीं है। अगर उस मंत्र को शापित किया गया है तो उस मंत्र का शाप निवारण करने के लिए पहले आपको उसके shap vimochan की प्रक्रिया में जाना पड़ेगा। अब दुर्गा सप्तशती को शाप विमोचित करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं और इसके बहुत सारे उपाय बताए गए हैं, लेकिन अगर उस उपाय को आप साधारण तौर पर देखना चाहेंगे तो बड़ा मुश्किल काम है आपके लिए उसको शाप विमोचित करना। तो रुद्र यामल तंत्र में शिव जी ने पार्वती जी को जो उपदेश दिया है, वहां shap vimochan का एक दूसरा तरीका बताया है। अब वो shap vimochan के जो 20 स्त्रोत हैं, अगर आप उस स्त्रोत का पाठ कर देते हैं तो shap vimochan सरलता से कर सकते हैं, जिसे हम shap vimochan स्त्रोत कहते हैं। और जो दूसरा तरीका है उससे अगर आप जाएंगे तो उसकी थोड़ी सी प्रोसीजर बहुत लंबी है, उसकी विधि लंबी है और वो सर्वसुलभ नहीं है, इसलिए मैं उसकी चर्चा यहाँ पे नहीं करना चाहूँगा। जो बहुत गहराई से इस चीज़ को समझना चाहते हैं वो इसको देख सकते हैं ग्रंथों में कि उसका दूसरा तरीका क्या है। मैं संक्षेप में आपको इतना ही बता दूं, जो सबसे ज्यादा लाभकारी है और जो सबसे सरलता से हो सकता है आपसे, यहाँ उस विधि की चर्चा कर रहे हैं। और रुद्र यामल तंत्र में शिव जी ने महापार्वती से इसकी चर्चा की है। तो shap vimochan पाठ, जो shap vimochan के स्रोत हैं 20, वो करने के बाद अब माँ की आप जितनी भी स्तुति करते हैं, खास करके दुर्गा सप्तशती के माध्यम से आपको जितना भी माँ के लिए आपको मिला है स्त्रोत मंत्र, अगर आप shap vimochan पहले कर लेते हैं और उसके बाद उन स्त्रोतों का दुर्गा सप्तशती में जो बताया गया है और उन मंत्रों के द्वारा माँ की आराधना करते हैं तो आपको माँ की जल्दी कृपा मिल जाएगी। लेकिन अधिकतर लोगों को इसकी जानकारी नहीं है, तो वो फिर देवी कवच से शुरू करते हैं और क्षमा प्रार्थना तक जाकर के सब पाठ कर लेते हैं। लेकिन अब चूंकि shap vimochan आपने किया ही नहीं और इसे जिन ऋषियों ने आपको ये दुर्गा सप्तशती दी है, दुर्गा सप्तशती का ग्रंथ आपको दिया है और उन्होंने ही इसे शापित भी कर दिया है, क्योंकि भविष्य में इसका कोई दुरुपयोग ना कर सके। तब दुरुपयोग करने वाला तो इसको शाप विमुक्त करने नहीं जाएगा, क्योंकि वो लंबी प्रक्रिया है। लेकिन अब आपको इसका लाभ लेना है, आप भक्त हैं, आप इस मार्ग पे चलना चाहते हैं, आप माँ की कृपा पाना चाहते हैं, तो आप उस प्रोसीजर को निश्चित रूप से फॉलो करेंगे। लेकिन अब आपको पता ही नहीं है, इसलिए हो नहीं पाता। और जब ये shap vimochan का पाठ नहीं हो पाता तो फिर दुर्गा सप्तशती के पाठ का ज्यादा लाभ भी नहीं मिलता। और लोग कहते हैं फिर मंत्रों में शक्ति नहीं है और इन स्रोतों से हमें कोई लाभ नहीं हुआ, हमने इतना बार किया। बहुत सारे लोगों से मैं सुना हूँ हर साल मैं नवरात्रों में दुर्गा सप्तशती का पाठ करवाता हूँ। अब दुर्गा सप्तशती का पाठ अब पंडित जी से करवा रहे हैं, हो सकता है पंडित जी को भी shap vimochan करना ना पता हो या shap vimochan करना पता हो, वो संक्षेप में करने के लिए, अपना पाठ पूरा करने के लिए, क्योंकि एक ही पंडित जी हो सकता है कई घरों में पाठ करते हैं, तो अपना समय बचाने के लिए shap vimochan में वो समय ना लगाए। तो दोनों ही चीजें हो सकती हैं, मैं इसमें इसकी व्याख्या में नहीं जाता। लेकिन अगर आपको दुर्गा सप्तशती में और खास करके देवी माँ से जुड़े हुए जितने भी दुर्गा सप्तशती में स्तोत्र और मंत्र बताए गए हैं, उनका जाप करके आप कुछ भी फल पाना चाहते हैं, माँ की कृपा पाना चाहते हैं, माँ की आराधना करना चाहते हैं, तो सबसे पहले shap vimochan की जरूरत है। तो shap vimochan का जो सबसे सरल है स्रोत है वो 20 पदों में है और ये चैनल पर दीदी जी की आवाज में उपलब्ध है। दीदी जी ने shap vimochan mantra पाठ चैनल के लिए किया था और बहुत सारे ऐसे चैनल के भक्त हैं जिनको कुछ भी नहीं लग रहा था, जिनके जीवन में जो समस्याएं थी उसके निराकरण का कोई भी उपाय काम नहीं कर रहा था। तो अंततः मैंने उन्हें shap vimochan mantra को सुनने और उसके बाद फिर shap vimochan mantra को डेली सुनने के बाद देवी माँ से जुड़े कि दूसरे मंत्र को करने कहा था। और आज मेरे पास ऐसे सैकड़ों उदाहरण हैं जब मैं कह सकता हूं कि उनके जीवन में परिवर्तन आया। तो जहां कहीं भी आपको नजर आता है कि आप कुछ भी करके थके हुए हैं और आपको वो उपाय लग नहीं रहा, उससे आपका भला नहीं हो रहा, तो आप देवी माँ के जो कल्याणकारी मंत्र और स्तोत्र बताए गए हैं दुर्गा सप्तशती में, आप उनका पाठ करें या उनका श्रवण करें। लेकिन उसका भी पाठ और श्रवण से पहले आप shap vimochan एक बार या तो पाठ करें या श्रवण करें। दुर्गा सप्तशती और shap vimochan mantra के बारे में Insight Spirituality डॉट कॉम पर भी हम लोग एक आर्टिकल उस पर डालने का प्रयास कर रहे हैं, जिससे जो फॉरेन में जुड़े हुए भक्त हैं वो भी किस तरह उसकी चैंटिंग कर सके, उसको इंग्लिश वर्ड में लिखने का प्रयास कर रहे हैं, ओरिजिनल संस्कृत पाठ भी दे रहे हैं और उसका क्या इंपॉर्टेंस है उस पर भी एक आर्टिकल वहाँ पे डाल रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं इससे आपके इस आध्यात्मिक जिज्ञासा का शमन हुआ होगा और जो लोग भी देवी माँ के कई स्त्रोत पाठ कर रहे थे और उनको उसका फल नहीं मिल रहा था, तो संभवतः वो समझ गए होंगे कि कहाँ गड़बड़ी है, कहाँ चूक है। और Insight Spirituality चैनल से ये सवाल पूछने के लिए जिन्होंने सवाल पूछा है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। उन्होंने मुझसे कम से कम इस नवरात्रि में ये प्रश्न तो पूछा कि shap vimochan क्या है और क्यों करना चाहिए। अब मैं समझता हूं बाबा ने इस प्रश्न के माध्यम से पता नहीं और कितने भक्तों की मन की जिज्ञासा को शमन करने के लिए मेरे सामने ये प्रश्न लाया होगा। तो बाबा का धन्यवाद, आभार करते हुए आप Insight Spirituality से जुड़े रहें और आप आध्यात्मिक पथ पर अच्छे से चलते रहें। और आपके मन में कोई भी गहरी आध्यात्मिक जिज्ञासा है तो वो आप पूछ सकते हैं चैनल पर और आप उसका जवाब यहाँ से तलाश सकते हैं। फिर मिलता हूँ आगे किसी वीडियो में, तब तक के लिए सभी प्रेमी मित्रों को जय श्री राम।